बल सम्प्राप्ति। अब हम नेक्स्ट देखते हैं काल सम्प्राप्ति, ठीक है। तो इसमें जो है कि ये इसकी, इसके बारे में जो है दिया गया है कि जिसमें रात, दिन, ऋतु एवं भोजन के आदि, मध्य और अंत के अनुसार दोष विशेष का निश्चय किया जाता है, उसे काल सम्प्राप्ति कहते हैं। एक बार फिर से, जिसमें रात्रि, दिन, ऋतु एवं भोजन के आदि के आदि और आदि, मध्य और अंत के अनुसार दोष विशेष का निश्चय किया जाता है, उसे काल सम्प्राप्ति कहते हैं। ठीक। जब हम किसी दोष विशेष का ज्ञान रात्रि, दिन, ऋतु अथवा आहार के आधार पर करते हैं तो हमें तो उसको काल सम्प्राप्ति कहते हैं। ठीक है, उसी के अनुसार हम संबंधित रोग की उत्पत्ति का ज्ञान करते हैं। ठीक है, व्याधि व्याधि का उत्पत्ति काल व वृद्धि काल देखकर व्याधि किस दोष से उत्पन्न हुई है इसका ज्ञान होता है। व्याधि का उत्पत्ति काल व वृद्धि काल देखकर व्याधि किस दोष से उत्पन्न हुई है इसका ज्ञान होता है। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल वर्षा ऋतु रात्रि व दिन का, वर्षा ऋतु रात्रि व दिन का अंतिम प्रहर, भोजन की जीर्ण अवस्था, भोजन की जीर्ण अवस्था तथा वृद्धावस्था में वात दोष की वृद्धि होती है। एक बार फिर से कि फॉर एग्जांपल हम देखते हैं कि कफज व्याधियों की उत्पत्ति या वृद्धि प्रातःकाल, कफज व्याधियों की वृद्धि या उत्पत्ति प्रातःकाल, रात्रि के आरंभ या भोजन के तुरंत बाद होती है। रात्रि आरंभ, रात्रि के पूर्व काल, भोजन के तुरंत बाद या बल अवस्था में कफ दोष की वृद्धि होती है। ठीक।
फॉर एग्जाम्पल, जो वात व्याधि की उत्पत्ति या वृद्धि कब होती है वो देखते हैं हम कि वर्षा ऋतु में रात्रि व दिन का अंतिम प्रहर, भोजन की जीर्ण अवस्था तथा वृद्ध अवस्था में वात दोष की वृद्धि होती है और वह उसी से वात व्याधियों की भी उत्पत्ति एवं वृद्धि होती है। ठीक, अब देखते हैं कि पित्त व्याधियों की उत्पत्ति एवं वृद्धि। तो शरद ऋतु मध्याय मध्य शरद ऋतु मध्यान्ह मध्यरात्रि आहार की पच्यमान अवस्था व युवावस्था में पित्त दोष की वृद्धि होती है। ठीक, ये हो गया पित्तज व्याधियों की उत्पत्ति एवं वृद्धि। अब थर्ड जो है वो है कि कफज व्याधियों की उत्पत्ति एवं वृद्धि। तो ये होती है वसंत ऋतु पूर्वाह्न रात्रि के पूर्व काल भोजन के तुरंत बाद तथा बाल्यावस्था में कफ दोष की वृद्धि होती है। एक बार फिर से, बसंत ऋतु में पूर्वाह्न में रात्रि के पूर्व काल भोजन के तुरंत बाद व बाल्यावस्था में कफ दोष की वृद्धि होती है। ठीक, ये हो गया हमारा कफज व्याधियों की उत्पत्ति एवं वृद्धि। अब हम देखते हैं संप्राप्ति का लास्ट भेद जो कि आचार्य चरक ने दिया था, वो है कि विधि संप्राप्ति। ये आचार्य चरक के द्वारा दिया गया है। तो विधि का अर्थ है प्रकार, विधि का अर्थ है प्रकार। एक विधि, सॉरी, विधि का अर्थ है प्रकार। विधि संप्राप्ति सजाति पदार्थों में, विधि संप्राप्ति सजाति पदार्थों में आंतरिक भेद प्रकट करने के लिए प्रयुक्त होती है। जो विधि संप्राप्ति होती है वो सजाति मतलब एक जैसे पदार्थों में आंतरिक भेद प्रकट करने के लिए प्रयुक्त की जाती है। जैसे विधि भेद से ज्वर दो प्रकार का होता है। विधि भेद से ज्वर दो प्रकार का होता है, शरीर शरीर व मानस। ठीक, रक्तपित्त तीन प्रकार का होता है विधि भेद से, जो क्या है कि ऊर्ध्व, अधो और तिर्यक। यक्ष्मा दो प्रकार का होता है विधि संप्राप्ति भेद से, जो कि है अनुलोम और प्रतिलोम। अम्लपित्त दो प्रकार का होता है, ऊर्ध्वग और अधोग इत्यादि। ठीक, ये हो गया विधि संप्राप्ति का एग्जाम्पल। जो विधि संप्राप्ति है उसका प्रयोग हम भिन्न जाति के व्यक्तियों में नहीं कर सकते। जैसे गोत्व गौ में ही रह सकता है, अश्व में नहीं, किंतु गौ में भी अनेक प्रकार की जातियाँ होती हैं। गौ भी अनेक प्रकार की होती हैं और उनका भेद किसी विशेष धर्म के आधार पर करना होगा तो उसे विधि कहेंगे। ठीक है, मतलब सजाति।
पदार्थों का आंतरिक भेद, ये हो गया विधि सम्प्राप्ति। ठीक, अब हम देखते हैं कि संख्या एवं विधि सम्प्राप्ति में मुख्य अंतर क्या है। तो संख्या सम्प्राप्ति जो होती है वो विजाति पदार्थों में केवल भेद प्रकट करती है या करवाती है। जैसे ज्वर आठ प्रकार का होता है, गुल्म पांच प्रकार का होता है, कुष्ठ सात प्रकार का होता है इत्यादि। ठीक, ये विजाति पदार्थों में केवल भेद प्रकट करती है, जबकि विधि सम्प्राप्ति सजाति पदार्थों में आंतरिक भेद प्रकट करती है। जैसे ज्वर के आठ प्रकार वातज, पित्तज, कफज, द्वंद्वज, सन्निपातज और आगंतुज। ठीक है, तो समझ में आया। जो विधि सम्प्राप्ति होती है उसका प्रयोग एक ही जाति के अंदर अंतर्गत दो या दो से अधिक व्यक्तियों में भेद प्रकर्षित प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। जैसे रक्तपित्त तीन प्रकार के होते हैं, तिर्यक, ऊर्ध्व और अधो। ठीक, जबकि संख्या का प्रयोग धर्म निरपेक्ष व्यक्ति भेद की गणना मात्र है, मतलब दो जातियों में भेद। जैसे पृथक बस्तियों की गणना बिना किसी विशिष्ट धर्म के विचार किए रोगों का भेद करना संख्या सम्प्राप्ति कहलाता है। संख्या का प्रयोग सर्वत्र किया जाता है। संख्या जो होता है वो कहीं भी हम प्रयोग कर सकते हैं। ये हो गया हमारा कंप्लीट सम्प्राप्ति का डिटेल डिस्क्रिप्शन। ठीक है, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं, तो आप हम हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर दें और अपना क्वेश्चन पूछ लें। ठीक है, तो तब तक बने रहिए हमारे चैनल के साथ। लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, वहाँ से आप जाके ऐड हो सकते हैं। ठीक है, तब तक के लिए मैं आपसे अलविदा लेना चाहता हूँ। धन्यवाद।